साथियों नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. हाल में ही दो ऐसे मामले सामने आए जिनको लोगों ने घोर जातिवादी करार दिया। एक मामला बिहार से आया, जहां के पूर्व डीजीपी अभयानंद ने ब्रह्मजन सुपर हंड्रेड नाम से एक कोचिंग शुरू करने की घोषणा की। उन्होंने कहा, इसमें मैं केवल और केवल ब्राह्मण और भूमिहारों के गरीब बच्चों को पढ़ाऊंगा। दूसरी खबर केरल से आई, जहां के कुट्टुमुकु महादेव मंदिर में जो टॉयलेट है, उस टॉयलेट में लिखा हुआ था, एक तस्वीर आई, केवल ब्राह्मणों के लिए। आपने अभी तक टॉयलेट देखे होंगे केवल महिलाओं के लिए, केवल पुरुषों के लिए, लेकिन वहाँ जो तीन टॉयलेट बने हुए हैं उसमें एक तरफ लिखा है केवल महिलाओं के लिए, एक तरफ लिखा है केवल पुरुषों के लिए और एक तरफ अलग से लिखा हुआ है केवल ब्राह्मणों के लिए। तो फिर से वही सवाल उठने लगा कि जो हिंदू धर्म है वो अगर हिंदू धर्म सबके लिए हिंदू हिंदू बराबर है तो ये अलग से केवल ब्राह्मणों के लिए क्यों लिखा जा रहा है। खैर, हम इस मामले पर विस्तार से बात करेंगे। पहले बात करते हैं जो बिहार के पूर्व डीजीपी हैं, भूमिहार जाति से आते हैं, उन्होंने ब्रह्मजन सुपर हंड्रेड की शुरुआत की। इस घोषणा के एक हफ्ते के भीतर ही उन्होंने फेसबुक पर बताया कि अभयानंद सुपर थर्टी के नाम से जो कोचिंग संस्थाएं संचालित हो रही थी उससे वो अपने आप को अलग करते हैं। उसका रीजन भी उन्होंने बताया। रीजन ये था कि अमरेंद्र धारी सिंह जो इन इस पूरे ट्रस्ट के ट्रस्टी थे और सबसे बड़े फाइनेंसर थे इस कोचिंग के, उनको आरजेडी से राज्यसभा सांसद चुन लिया गया है। अमरेंद्र धारी सिंह भी भूमिहार हैं और बड़े व्यवसायियों में इनकी गिनती होती है। अब National Janmat ये वीडियो आपके सामने इसलिए लेकर आया है क्योंकि दोनों जातिवाद खतरनाक हैं, लेकिन दोनों जातिवाद में एक फर्क है। जो जो ये दूसरी तरह का जातिवाद है, जिसको मैं सकारात्मक जातिवाद कहता हूं, यानी कि पॉजिटिव कास्टिज्म। पॉजिटिव कास्टिज्म का मतलब कि आप अपनी ही जाति के गरीब लोगों के लिए बेहतरीन स्कूल खुलवाते हैं, अस्पताल खुलवाते हैं, कम्युनिटी सेंटर्स खुलवाते हैं, कोचिंग्स खुलवाते हैं, बड़े पदों पर पहुंचने के लिए बच्चों को तैयार करते हैं, यानी कि उनके स्कॉलरशिप, स्कूलिंग, कॉपी किताबें, इन सब की व्यवस्था करते हैं और तो और हॉस्टल जैसे तमाम सारे अच्छे काम करते हैं, गरीब लड़क-, लड़कियों की शादी भी करवाते हैं। ये सारे काम जो आते हैं ये मेरी नज़र में पॉजिटिव कास्टिज्म यानी कि सकारात्मक जातिवाद है। वहीं जो दूसरी घटना सामने आई है वो केरल के त्रिशूर जिले के कुट्टुमुकु महादेव मंदिर से सामने आई है, जो कोचीन देवस्वम बोर्ड द्वारा संचालित होती है। यहाँ के ट्रस्टियों ने बताया कि ये कोई पहले, पहले साल की घटना नहीं थी, 2003 से यानी कि 25 साल से लगातार ये जातिवादी साइन बोर्ड वहां लगा था। वो तो भला हो शोध छात्र अरविंद जी क्रिस्टो का, इन्होंने देखा कि ये जातिवादी व्यवस्था यहाँ कायम है, उसको सर्कुलेट किया सोशल मीडिया पर, इतना ज़्यादा सर्कुलेट हुआ कि वहाँ के जो ट्रस्ट के ट्रस्टी थे उनको सामने आकर के कहना पड़ा कि हम इस तरह की जातिवादी व्यवस्था का समर्थन नहीं करते। ये एक पॉजिटिव संकेत है। उन्होंने किसी भी वजह से इसको हटाया हो, लेकिन हठधर्मिता नहीं दिखाई तो हटाया गया। सोशल मीडिया के जो परम प्रताप हैं उनमें से एक ये भी मान सकते हैं कि इस तरह की चीज़ें लोग सामने लेकर के आ रहे हैं, वरना 25 साल से ये जातिवाद, जिस धर्म को आप हिंदू धर्म कहते हैं, उसको ब्राह्मण धर्म बना करके अलग से एक जाति के लिए व्यवस्था करके रखी गई थी। अब जो ये बोर्ड वहां पर लगा हुआ था केवल ब्राह्मणों के लिए, उसमें लिख दिया गया है केवल कर्मचारियों के लिए। ये जो जातिवाद है ये नकारात्मक जातिवाद है, क्योंकि दूसरी जातियों को छोटा दिखाने की प्रथा है, अपनी जाति को श्रेष्ठ दिखाने की प्रथा है। मैं फिर से अपने मुद्दे पर लौटता हूं। मेरा मुद्दा इस वीडियो को बनाने का ये था, बिहार में डीजीपी जैसी पोस्ट पर रहने के बावजूद, एक सीनियर आईपीएस अफसर रहने के बावजूद वो घोर जातिवाद करके ब्रह्मजन सुपर हंड्रेड लेकर आए हैं। और उस किसकी काट के लिए? सुपर थर्टी। आनंद कुमार जो पिछड़ी जाति से आते हैं, उनके ऊपर कई बार इस चीज़ को लेकर हमले भी हो चुके हैं, क्योंकि उनकी कोचिंग से सुपर थर्टी के नाम से जो कोचिंग चलाते हैं उसमें कई बार, क्या मैक्सिमम बार तीस के तीस लड़कों का सिलेक्शन आईआईटी जी या ऐसी इंजीनियरिंग परीक्षाओं में हो जाता है। इस वजह से इनके ऊपर अभी फिल्म भी बनी थी सुपर थर्टी नाम से, जिसमें ऋतिक रोशन ने आनंद कुमार की भूमिका निभाई थी। अब उन्हीं की काट के लिए लगातार उनका विरोध करते रहते हैं अभयानंद। अब उन्हीं की काट के लिए वो इस जातिवादी सिस्टम को लेकर आए हैं। इसकी मैं सराहना बिल्कुल नहीं कर सकता, लेकिन पिछड़े समाज के तमाम सारे जातिवादी संगठनों को जो जाति के नाम पर केवल अधिकारियों से मिलकर के अपने काम निकालना चाहते हैं, जाति के नाम पर केवल नेताओं को माला पहनाना चाहते हैं, उनके बगल में बैठ करके फोटो खिंचवाना चाहते हैं, उन जाति की महासभाओं को भी सीख लेने की जरूरत है कि अगर आप जातिवाद कर रहे हैं, पहले तो स्पष्ट कर दूं कि National Janmat जातिवाद का नहीं, जाति से जमात की तरफ बदलने का हिमायती है। लेकिन अगर आप नहीं बदल पा रहे हैं, आप जाति के नाम पर विभिन्न सारे महासभाएं चला रहे हैं, तो उन जाति की महासभाओं का एक मकसद ये भी होना चाहिए कि आप अपने गरीब तबके के समाज के लोगों के लिए स्कूल शुरू करें, अस्पताल शुरू करें, हॉस्टल शुरू करें, उन बच्चों को आगे बढ़ने के लिए प्रेरणा देने के लिए स्कॉलरशिप शुरू करें। ऐसा नहीं है कि समाज में ऐसा लोग काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन ऐसे लोगों की संख्या बहुत कम है। बाकी जाति के नाम पर जितनी दुकानें खुली हुई हैं उनका एकमात्र मकसद राजनीति से प्रेरित है, नेताओं से मिलना है, ब्यूरोक्रेट से मिलकर उनके काम करा लेना है। इसलिए मैं कहता हूं कि जो जातिवादी महासभाएं हैं ये ऊपर ऊपर के किसी भी समाज के ऊपर ऊपर के तबके को तो लाभ पहुंचा देती हैं। जो लोग लगातार ब्यूरोक्रेट से संपर्क में रहते हैं, नेताओं के संपर्क में रहते हैं, उनका लाभ हो जाता है। लेकिन उसी जाति का गरीब व्यक्ति जो गांव में रह रहा है, मैक्सिमम संगठन उसके भले के लिए काम करते ही नहीं। पिछड़े संगठनों और महासभाओं को जातिवाद सीखना है तो उनको बिहार के डीजीपी रहे अभयानंद सिंह और अमरेंद्र धारी सिंह, जो बिहार के बड़े बिजनेसमैन में जिनकी गिनती होती है, उनको अरबपति उद्योगपति कहा जाता है। आरजेडी ने इनको ही राज्यसभा के लिए टिकट दिया है। दोनों भूमिहार जाति से आते हैं। इन लोगों से जातिवाद सीखना चाहिए।
क्योंकि अभयानंद सिंह डी डीजीपी जैसे पद में रहने के बावजूद आज अपने समाज के लोगों के लिए, अपने जाति के लोगों के लिए कम आईआईटी की प्रवेश परीक्षा के लिए कोचिंग तो खुलवा रहे हैं। इससे पहले भी वो अभयानंद सुपर थर्टी चलाते थे, जिसकी 12 से ज़्यादा शाखाएं फैली हुई थी। उसमें भी वो अपने जाति के ज़्यादातर लोगों को भर करके फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाते थे और उसका फंडिंग कहाँ से होती थी? अमरेंद्र धारी सिंह जो एक उद्योगपति हैं, वो उसकी फंडिंग करते थे। अब पिछड़े तबके के लोग, दलित तबके के लोग, तमाम सारे लोग कह सकते हैं कि हमारे लोगों के पास इतना पैसा कहाँ है। ऐसा नहीं है। तमाम सारे लोगों को मैं जानता हूं जो पिछड़े और दलित वर्ग से आते हैं, जिनके पास इस समय पैसे की कमी नहीं है, लेकिन सोच की कमी है। वो इस बात का रोना तो रोते हैं कि हमारे समाज के मीडिया कर्मी नहीं हैं, लेकिन मीडिया के लोगों को जिनको आप अच्छा समझते हैं उनको कैसे आगे बढ़ाना है, उसके लिए आपकी जेब से सहयोग राशि नहीं निकलती है। आपके मुंह से ये शब्द तो निकलते हैं, हमारे लोग अच्छे वकील नहीं हैं, लेकिन अच्छे वकील बनाने के लिए जो जो आपकी तरफ से सहयोग होना चाहिए वो आप नहीं करते हैं। निश्चित रूप से सवर्ण समाज के लोग आप लोगों से पैसे में आगे हैं, लेकिन अब पिछड़े और दलित वर्ग के लोगों की ऐसी संख्या नहीं रह गई है कि आप अपने पैसे इकट्ठे करके अपना मीडिया हाउस या अपने लोगों को बड़े-बड़े पदों पर पहुंचाने के लिए उनको scholarship, hostel, free of cost coaching और हॉस्टल ना खुलवा सकें। National Janmat इन जाति महासभाओं की एक नकारात्मकता पर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता है। जब इस तरह की जाति महासभाएं अपने लोगों के प्रति सकारात्मक काम करने की बजाय मंच सजा करके अपनी जातियों को मार्शल कौम, योद्धा कौम, लड़ाकू कौम, क्षत्रिय कौम कहने लगती हैं और, और खुद की जाति के लोगों से एकजुट होने की अपील करने लगते हैं, तो उनके ही भाई बंधु जो उनके हर कार्यक्रमों में शरीक होते हैं, उनके आस पड़ोस में रहते हैं, उन सारे भाई बंधुओं को ये लगने लगता है कि अगर ये संगठित हो जाएंगे तो कहीं मेरे ऊपर ही हमला ना कर दें। वो असुरक्षा की भावना में अपने भाइयों से ही लड़ने लगते हैं। पिछड़े वर्ग की तमाम सारी जातियों के साथ ऐसा ही हो रहा है। इसलिए मन सजा करके उस पर जाति का हल्ला मचाने की बजाय अपनी जाति के लोगों के प्रति सकारात्मक काम करें, उससे समाज में बड़ा बदलाव आएगा। मन सजा करके हल्ला मचाएंगे तो आपका अपना भाई ही आपसे नफरत करने लगेगा। पिछड़े और दलित वर्ग के जाति के संगठनों में इसी तरह के विभेद सामने आ भी रहे हैं। कुल मिलाकर के National Janmat का एक ही मत है कि आप जाति से बाहर निकल करके जमात की तरफ बढ़ें, और अगर नहीं बढ़ पा रहे हैं, क्योंकि जाति महासभाएं बना करके कई लोगों का ट्रांसफर पोस्टिंग का खेल भी सध जाता है, तो ऐसे तमाम सारे लोगों से मेरा निवेदन है जो नेताओं की चापलूसी को ही समाज सेवा मानते हैं, वो लोग कम से कम सकारात्मक जातिवाद करें और इन नेताओं का उपयोग अपने समाज के गरीब तबके के लोगों को आगे बढ़ाने के लिए करें। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहें। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।
तो अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।